Hlo Friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel SATGURU INSTITUTE. I hope you all fine. So friends, आज हम करेंगे lesson number 5 some glimpses of ancient Indian thought and practices के important question answers. Last video में हमने लेसन नंबर 5 को कंप्लीट कर लिया था। इससे पहले हमने मेन कोर्स बुक के 4 चैप्टर्स, पोइट्री सेक्शन और इनके Questions Answers कंप्लीट कर लिए। जिन्होंने अभी तक चैप्टर्स और पोइम्स नहीं किए वो कर लीजिए। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा चैप्टर्स की इंग्लिश प्रो सेक्शन नाम से अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, पोइम्स की इंग्लिश पोइट्री सेक्शन नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है और Questions Answers की question answers of all chapter नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। इन तीनों प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, जो आज हम Questions Answers करेंगे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Questions Answers हैं। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सबसे पहले हम करेंगे शॉर्ट Questions Answers और उसके बाद करेंगे हम लॉन्ग Questions Answers. तो चलिए देखते हैं हमारा first short question. Question number 1, what caused desperation to the gods? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि क्या कारण था जिसकी वजह से देवता निराश थे। तो इसका आंसर है there was a fight between the demons and the gods in which the demons seem to have the upper hand. This frustrated the gods. इसमें ये कहा गया है कि राक्षसों और देवताओं के बीच में युद्ध हो रहा था, जिसमें जो राक्षस थे उनकी स्थिति मजबूत थी जबकि देवताओं की स्थिति कमजोर थी। जो राक्षस थे वो देवताओं पर हावी हो रहे थे, जिसकी वजह से देवता निराश थे। Question number 2, who did the gods go to in desperation? जो देवता थे वो निराशा में किसके पास गए थे? तो इसका आंसर है the gods went to Lord Vishnu. जो देवता थे वो निराशा में भगवान विष्णु जी के पास गए थे। They wanted to know how to defeat the demons. जो देवता थे वो भगवान विष्णु जी से ये जानना चाहते थे कि वो किस तरह से राक्षसों को हरा सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, What was Lord Vishnu's advice to the gods? इसमें ये पूछा गया है कि भगवान विष्णु जी ने देवताओं को क्या एडवाइस दी, क्या सलाह दी। तो इसका आंसर है Lord Vishnu advised the gods to obtain a powerful sword drawn from the bones of a great sage. भगवान विष्णु जी ने देवताओं को ये सलाह दी कि वो किसी भी महान ऋषि या किसी भी महान संत की हड्डियों से बनी हुई शक्तिशाली तलवार को प्राप्त करें, जिससे वो राक्षसों को, दानवों को हरा सकते हैं। Question number 4, what was the sacrifice of Sant Dadhichi? Sant Dadhichi ji का क्या बलिदान था? तो इसका आंसर है he lay down his life to make his bones an invincible weapon for the gods. महान संत दधीचि जी ने अपने प्राणों का बलिदान दिया, अपने जीवन का बलिदान दिया, ताकि उनकी हड्डियों से एक अजय हथियार को बनाया जा सके। तो चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number 5, what is the real spirit behind the yajnas performed in our homes? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जो यज्ञ हम अपने घर में करवाते हैं उन यज्ञों को आयोजित करने के पीछे की क्या वास्तविक भावना है। तो इसका आंसर है it is the spirit of charity, renunciation, sacrifice and detachment. जो यज्ञ हम अपने घर में आयोजित करवाते हैं उन्हें आयोजित करवाने के पीछे हमारी जो भावना होती है वो भावना होती है दान, त्याग, बलिदान और वैराग्य की भावना। Question number six, what does the tradition of feeding birds and animals prove? पक्षियों और जानवरों को खिलाने की परंपरा क्या साबित करती है? तो इसका आंसर है this proves that the people of our country believe in the unity and purity of all life. पक्षियों और जानवरों को खिलाने की परंपरा ये साबित करती है कि हमारा देश हिंदुस्तान जीवन की एकता और जीवन की पवित्रता पर विश्वास रखता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 6 कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE के नाम से ऑफिशियल चैनल बना हुआ है, आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो के लिंक्स और सभी चैप्टर्स की पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी। तो चलिए देखते हैं हमारा next question.
Question number seventh, why did some scholars laugh at Ashtavakra? इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि कुछ विद्वान अष्टावक्र को देखकर क्यों हंस पड़े। तो इसका आंसर है Ashtavakra had a deformed body. जो अष्टावक्र थे उनकी बॉडी डिफॉर्म्ड थी, यानी कि उनका शारीरिक ढांचा टेढ़ा मेढ़ा था। ही लुक्ड वेरी अगली, और वो बहुत ही बदसूरत लग रहे थे। Therefore some scholars laughed at him, इसीलिए कुछ विद्वान उन पर हंस पड़े। Question number eight, how did Ashtavakra react when some scholars laughed at him? जब कुछ विद्वान अष्टावक्र को देखकर हंसने लगे तो अष्टावक्र ने कैसे रिएक्ट किया? तो इसका आंसर है अष्टावक्र बिकेम वेरी एंग्री। जो अष्टावक्र थे उन्हें बहुत गुस्सा आया। He called them skinners because they measured the value of a person by his skin. उन्होंने विद्वानों को स्किनर्स कहा क्योंकि एक स्किनर ही ऐसा व्यक्ति है जो व्यक्ति के मूल्य को, व्यक्ति की वैल्यू को उसकी स्किन से मापता है। इसीलिए अष्टावक्र ने विद्वानों को स्किनर्स कहा। तो चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number ninth, what did Vivekananda say to the lady who laughed at his simple dress? इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि स्वामी विवेकानंद जी ने उस लेडी से क्या कहा जो लेडी उनकी सिंपल ड्रेस पर हंसी थी। तो इसका आंसर है he said that it was the tailor who made a man in the women's country. उन्होंने उस लेडी से कहा कि आपके देश में एक टेलर, एक दर्जी व्यक्ति को बनाता है, but in his country it was the real values and character of the person that mattered. पर मेरे देश में व्यक्ति के आंतरिक मूल्य और चरित्र व्यक्ति को बनाते हैं, यानी कि व्यक्ति के आंतरिक मूल्य और चरित्र मायने रखते हैं, ना कि व्यक्ति के कपड़े। Question number tenth, what was the status of women in ancient India? प्राचीन भारत में वुमेन यानी कि औरतों की स्थिति कैसी थी? तो इसका आंसर है in ancient India women enjoyed a high status. पुराने समय में प्राचीन भारत में स्त्रियों की स्थिति बहुत ही अच्छी थी, स्त्रियों को उच्च स्थान प्राप्त था, यानी कि हाई स्टेटस को एंजॉय करती थी।
No auspicious work was considered complete without their participation. पुराने समय में कोई भी शुभ कार्य जब तक उस कार्य में स्त्री शामिल नहीं होती थी तब तक वो कार्य पूरा नहीं माना जाता था, यानी कि वो कार्य अधूरा माना जाता था। इससे हमें ये पता लगता है कि पुराने समय में जो स्त्रियां थी उन्हें पूजा जाता था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 10 कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का इंस्टाग्राम पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number 11, why did Shivaji bow his head before the woman who was brought to him as a gift? इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि शिवाजी के सामने जिस स्त्री को उपहार के रूप में लाया गया था उस स्त्री के सामने शिवाजी ने अपना सिर क्यों झुकाया? तो इसका आंसर है Shivaji had great respect for women. Shivaji स्त्रियों का बहुत ज़्यादा सम्मान करते थे। He saw her as his mother. जो स्त्री उनके सामने उपहार के रूप में लाई गई थी उस स्त्री को उन्होंने माँ के रूप में देखा। That is why he called the woman mother. इसीलिए शिवाजी ने उस महिला को माँ कहा। And bowed his head in front of her, और अपना सिर उस स्त्री के सामने झुकाया। Question number 12, why according to you were the wars fought in the Mahabharata and Ramayana sacred? आपके अनुसार महाभारत और रामायण में पवित्र युद्ध क्यों लड़े गए? तो इसका आंसर है these wars were fought to protect and maintain the honour of motherhood, that is why they were considered holy. Mahabharat और रामायण में पवित्र युद्ध मातृत्व की रक्षा और उसके सम्मान को कायम रखने के लिए लड़े गए थे, इसीलिए ये पवित्र माने जाते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे शॉर्ट Questions Answers कंप्लीट होते हैं। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का ऑफिशियल फेसबुक पेज बना हुआ है। आप SATGURU INSTITUTE के फेसबुक पेज को फॉलो, लाइक और शेयर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं लॉन्ग Questions Answers.
फर्स्ट क्वेश्चन है, why according to the author should those people be ashamed of themselves who believe in female foeticide? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि लेखक के अनुसार उन लोगों को खुद पर शर्म क्यों करनी चाहिए जो लोग फीमेल फर्टिसाइड यानी कि कन्या भ्रूण हत्या में विश्वास करते हैं। तो इसका आंसर है, the author says that India is a land where women were always treated with great respect. जो ऑथर हैं, जो लेखक हैं, वो ये कहते हैं कि भारत एक ऐसा देश है, भारत एक ऐसी धरती है जहाँ पर वुमेन्स की, महिलाओं की बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती थी, बहुत ही ज़्यादा उनका सम्मान किया जाता था। No auspicious ceremony was considered complete without their participation. जो लेखक हैं वो ये कहते हैं कि पुराने समय में महिलाओं का इतना ज़्यादा सम्मान किया जाता था कि कोई भी शुभ कार्य उनकी मौजूदगी के बिना पूरा नहीं माना जाता था। The two great epics, the Ramayana and the Mahabharata, also maintain the honour of women. दो महाकाव्य रामायण और महाभारत में पवित्र युद्ध लड़े गए थे। ये युद्ध महिलाओं के सम्मान को कायम रखने के लिए लड़े गए थे, इसीलिए इन युद्धों को पवित्र युद्ध कहा जाता है। Female foeticide is really a shame in such a country. जो लेखक है वो ये कहते हैं कि हिंदुस्तान जैसी महान देश, हिंदुस्तान जैसे महान धरती पर फीमेल फर्टिसाइड, कन्या भ्रूण हत्या एक शर्मनाक बात है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होता है। तो चलिए देखते हैं question number two. Question number two, how does the author support the idea of the victory of the good over the evil? इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि लेखक बुराई पर अच्छाई की जीत के विचार का समर्थन कैसे करते हैं। तो इसका आंसर है, the author gives the example of Dadhichi and the sons of Shri Guru Gobind Singh Ji. जो लेखक हैं वो महान संत दधीचि जी और श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के छोटे साहिबजादों का उदाहरण देते हैं। These great souls sacrificed their lives for good. इन महान आत्माओं ने अच्छाई के लिए अपने जीवन का बलिदान दिया, अपने प्राणों का बलिदान दिया।
Dadhichi sacrificed his life to give the gods an invincible weapon against the Asurs. महान संत दधीचि जी ने अपने प्राणों का बलिदान दिया ताकि उनकी हड्डियों से एक शक्तिशाली तलवार को बनाया जा सके और उस तलवार को असुरों दानवों के खिलाफ उपयोग करके उनका विनाश किया जा सके। The young sons of Shri Guru Gobind Singh Ji sacrificed themselves for their faith and principle of justice. Shri Guru Gobind Singh ji के छोटे साहिबजादों ने धर्म, विश्वास और न्याय के सिद्धांतों के खातिर अपने जीवन का बलिदान दिया, अपने प्राणों का बलिदान दिया। इस तरह से जो लेखक हैं वो बुराई पर अच्छाई के जीत के विचार का समर्थन करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट होता है। तो चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number three, what is the basic difference between the position of women in society in the ancient times and now? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि पुराने समय और आज के समय में समाज में महिलाओं के स्टेटस, समाज में महिलाओं की स्थिति में क्या बुनियादी अंतर है, क्या बेसिक डिफरेंस है। तो इसका आंसर है, in ancient times women enjoyed very high status. पुराने समय में महिलाओं को उच्च स्थान प्राप्त था, जो वुमेन्स थी वो हाई स्टेटस को एंजॉय करती थी। No auspicious ceremony was considered complete without their participation. पहले के समय में कोई भी शुभ कार्य महिलाओं की, वुमेन्स की मौजूदगी के बिना पूरा नहीं माना जाता था। They were never seen as objects of lust. महिलाओं को कभी भी वासना की वस्तु के रूप में नहीं देखा गया। Now women are not properly respected. पर आज के समय में महिलाओं को उतना सम्मान नहीं दिया जाता जितना कि पुराने समय में दिया जाता था। The incidents of dowry killings and female foeticide are a shame for us. दहेज के कारण होने वाली मृत्यु और कन्या भ्रूण हत्या, ये दोनों घटनाएं ही हमारे देश के लिए शर्मनाक बात है। सो फ्रेंड्स, इसमें यही कहा गया है कि पुराने समय में महिलाओं को बहुत ही ज़्यादा आदर सम्मान दिया जाता था, जबकि आज के समय में उतना आदर सम्मान महिलाओं को नहीं दिया जाता। आज के समय में जो लोगों की सोच है वो बहुत ही ज़्यादा घटिया सोच है।
आज के समय में जो वुमेन्स हैं वो अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करती हैं, पर पहले के समय में जो लेडीज़ थी वो हाई स्टेटस को एंजॉय करती थी, वो अपने आप को सुरक्षित महसूस करती थी। यहाँ तक कि महिलाओं के सम्मान को कायम रखने के लिए रामायण और महाभारत जैसे पवित्र युद्ध भी लड़े गए थे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का ट्विटर पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है, आप SATGURU INSTITUTE को ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the practice of langar stand for, explain. लंगर क्या है, इसे एक्सप्लेन कीजिए। तो इसका आंसर है, the langar is a symbol of love and companionship. लंगर प्रेम और सहभावना का प्रतीक है। It is a symbol of brotherhood and equality. लंगर भाईचारा और समानता का प्रतीक है। It states that we should eat our food only after sharing it with others. लंगर हमें ये बताता है कि दूसरों के साथ भोजन साझा करने के बाद ही हमें भोजन को करना चाहिए। By sharing our food with others we develop a great sense of love and brotherhood. दूसरों के साथ भोजन साझा करने से हम प्रेम और भाईचारे की महान भावना को विकसित करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसीलिए मंदिर और गुरुद्वारास में लंगर की परंपरा को चलाया जाता है, जिससे लोगों में भाईचारा, समानता और प्यार की भावना विकसित हो। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ कंप्लीट होता है। तो चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number five, give an example to prove that in ancient India there was no discrimination on the basis of caste. So friends, इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि आप एक ऐसे उदाहरण दें जिससे ये साबित हो कि प्राचीन भारत में जाति के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता था। तो इसका आंसर है, a great example of this is found in the Ramayana. हमें महान उदाहरण रामायण से मिलता है जिससे ये साबित होता है कि प्राचीन भारत में किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं होता था। तो वो उदाहरण ये है, Lord Rama ate the tasted berries of a Bhil woman. भगवान श्री रामचंद्र जी ने एक भील स्त्री के चखे हुए बेरों का भोजन किया था। The woman was a Shudra while Rama was a Kshatriya. जबकि वो स्त्री एक शूद्र थी और भगवान श्री रामचंद्र जी क्षत्रिय थे।
This shows that in ancient India there was no discrimination on the basis of caste. ये महान उदाहरण यही साबित करती है कि प्राचीन भारत में जाति के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं था, किसी के साथ भेदभाव नहीं होता था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे Questions Answers कंप्लीट होते हैं। हमारा lesson number 5 someglimpsesofancientindianthoughtandpractices complete होता है। इसके Questions Answers भी हमने आज कर लिए हैं। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम और फेसबुक किसी पर भी पूछ सकते हैं। अगर आपको video अच्छी लगी तो प्लीज़ video को लाइक और शेयर कर दीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को प्रेस करना ना भूलिए। Thanks for watching this video. Keep watching SATGURU INSTITUTE.